हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Hindi कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे सीआरपीसी की धारा 121 के बारे में। यदि आप सीआरपीसी से रिलेटेड पिछली धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहां से आपको सीआरपीसी के पिछले वीडियो मिल जाएंगे। हम बात करते हैं सीआरपीसी की धारा 121। ये कहती है प्रतिभूओं को अस्वीकार करने की शक्ति, यानी कि न्यायालय जो है, मजिस्ट्रेट जो है, किसी भी प्रतिभू यानी कि जमानतदार यानी कि गारंटर है ना, तो यदि मजिस्ट्रेट चाहे तो किसी भी जमानतदार को जो इस अध्याय के अंतर्गत दिया गया है उसके अंतर्गत जो है मजिस्ट्रेट उस प्रतिभू को यानी कि जमानतदार को जो है अस्वीकार कर सकता है। अब अस्वीकार करने की जो उसकी शक्ति है वो सीआरपीसी की धारा 121 में बताई गई है। क्या लिखा हुआ है? प्रतिभुओं को अस्वीकार करने की शक्ति। पॉइंट नंबर 1, मजिस्ट्रेट किसी पेश किए गए प्रतिभू को स्वीकार करने से इनकार कर सकता है या अपने द्वारा या अपने पूर्ववर्ती द्वारा, अपने द्वारा यानी कि स्वयं मजिस्ट्रेट के द्वारा या अपने पूर्ववर्ती द्वारा यानी कि उसके पहले जो मजिस्ट्रेट रह चुका है उसके द्वारा, इस अध्याय के अधीन रहते हुए पहले स्वीकार किए गए किसी प्रतिभू को, प्रतिभू यानी कि जमानतदार, प्रतिभू को इस आधार पर अस्वीकार कर सकता है कि ऐसा प्रतिभू बंध पत्र के प्रयोजन के लिए अनुपयुक्त है, यानी कि वह बंध पत्र नहीं जारी कर सकता, यानी कि बॉन्ड भरने का अधिकार उसको नहीं है। इस आधार पर कोई भी मजिस्ट्रेट उसको यानी कि जमानतदार को अस्वीकार कर सकता है। लेकिन यहाँ पर एक बात और दी गई है कि परंतु किसी प्रतिभू को इस प्रकार स्वीकार करने से इनकार करने पर या उसे अस्वीकार करने के पहले वह प्रतिभू की उपयुक्तता के बारे में या तो स्वयं शपथ पत्र पर जांच करेगा या अपने अधीनस्थ किसी मजिस्ट्रेट से ऐसी जांच और उसके बारे में रिपोर्ट करवाएगा। यानी कि या तो उसकी उपयुक्तता के बारे में, यानी कि जो जमानतदार है उसकी उपयुक्तता के बारे में या तो मजिस्ट्रेट स्वयं जांच करेगा या अपने अधीनस्थ किसी मजिस्ट्रेट के माध्यम से जांच करवाएगा और जांच करवाने के बाद ऐसी रिपोर्ट प्रस्तुत करवाएगा उस मजिस्ट्रेट के द्वारा। पॉइंट नंबर 2 दिया है कि ऐसे मजिस्ट्रेट जांच करने के पहले प्रतिभू को ऐसे व्यक्ति को जिसने वह पेश किया है, यानी कि जिसने गारंटर को पेश किया है उसकी बात है, जिसने गारंटर पेश किया है उचित सूचना देगा, यानी कि मजिस्ट्रेट उस व्यक्ति को सूचना देगा जिसने गारंटर पेश किया है, और जांच करने में अपने सामने दिए गए साक्ष्य को अभिलिखित करेगा।
यानी कि जांच करेगा जब मजिस्ट्रेट, तब वो सब उन कारणों को अभिलिखित करेगा जिसके कारण उसे अस्वीकार किया गया है या अस्वीकार किया जा रहा है। पॉइंट नंबर 3 दिया है कि यदि मजिस्ट्रेट अपने समक्ष उपधारा 1 के अधीन, उपधारा 1 जो अभी हमने पढ़ी, उपधारा 1 के अधीन प्रतिनियुक्त मजिस्ट्रेट के समक्ष दिए गए साक्ष्य और ऐसे मजिस्ट्रेट की रिपोर्ट पर, यानी कि अपने द्वारा प्रतिनियुक्त जो मजिस्ट्रेट है उसके माध्यम से जो रिपोर्ट करवाई गई है, जांच करवाई गई है, उसकी रिपोर्ट के आधार पर, जांच के आधार पर, जांच पर और रिपोर्ट पर विचार करने के पश्चात समाधान यदि उसका ये हो जाता है कि वह प्रतिभू बंध पत्र के प्रयोजन के लिए अनुपयुक्त व्यक्ति है, यानी कि वह बंध पत्र नहीं भर सकता है, बॉन्ड नहीं भर सकता है, ऐसा वह व्यक्ति है, तो प्रतिभू को यानी कि जमानतदार को यथास्थिति स्वीकार करने से इनकार कर सकता है या उसे अस्वीकार करने का आदेश करेगा। या तो उसे स्वीकार करने से इनकार करेगा या उसे अस्वीकार करेगा और ऐसा करने के लिए अपने कारण अभिलिखित करेगा। यानी कि जितने भी कारण हैं वो सारे के सारे कारण अभिलिखित करेगा यदि वह किसी जमानतदार को अस्वीकार कर रहा है या स्वीकार करने से इनकार कर रहा है। अब यहाँ पर यह बात तो हुई कि कोई मजिस्ट्रेट किसी प्रतिभू को यानी कि जमानतदार को स्वीकार नहीं कर रहा है या स्वीकार करने से इनकार कर रहा है। अब इसमें एक बात और है कि मान लेते हैं कि उसके पूर्व किसी न्यायालय द्वारा, उसके पूर्व किसी मजिस्ट्रेट के द्वारा उसको पहले स्वीकार कर लिया गया था, ऐसे प्रतिभू को, ऐसे जमानतदार को पहले स्वीकार कर लिया गया था और अब किसी मजिस्ट्रेट को ये लग रहा है कि नहीं भैया वो जमानतदार को जो है स्वीकार नहीं करना चाहिए, तब ऐसे समय में क्या प्रक्रिया अपनाई जाएगी, उसमें ये लिखा हुआ है, परंतु किसी प्रतिभू को यानी कि जमानतदार को, किसी प्रतिभू को जो पहले स्वीकार किया जा चुका है, पहले स्वीकार किया जा चुका है यानी कि उसी मजिस्ट्रेट के द्वारा पहले स्वीकार किया जा चुका है या उसके पहले कोई मजिस्ट्रेट था उसके द्वारा स्वीकार किया जा चुका है, अस्वीकार करने का आदेश देने के पहले मजिस्ट्रेट अपना समन या वारंट, जिसे वह ठीक समझे, या तो समन जारी करेगा या वारंट जारी करेगा, जैसा मजिस्ट्रेट को उचित लगे वैसा जारी करेगा, और उस व्यक्ति को जिसके लिए प्रतिभू आबद्ध है, यानी कि जिसके लिए, यानी कि जिस व्यक्ति की जमानत जो है वो जमानतदार दे रहा है, उस व्यक्ति के लिए है ना, अपने समक्ष हाजिर करवाएगा या बुलवाएगा। यानी कि उस व्यक्ति को बुलवाएगा जिसने जमानतदार पेश किया है, उस व्यक्ति को अपने समक्ष हाजिर करवाएगा या बुलवाएगा, या तो समन के द्वारा या वारंट के द्वारा, और इसके बाद कोई निर्णय वो लेगा। तो इस प्रकार से हमने अध्ययन किया सीआरपीसी की धारा 121 के बारे में। यदि आप सीआरपीसी से रिलेटेड या आईपीसी से रिलेटेड समस्त धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं, पूरी की पूरी आईपीसी या पूरी की पूरी सीआरपीसी पढ़ना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको पूरी की पूरी सीआरपीसी और पूरी की पूरी आईपीसी मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।